जय श्री सीताराम। आज पुनः श्रीरामचरितमानस में बालकांड से एक सौ अट्ठाईसवें दोहे से कथा आरंभ कर रहा हूँ। आप सब भी इस कथा का आनंद लीजिए। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवं दशरथ अजिर बिहारी। रुख बदन करी बचन मृदु, बोले श्री भगवान, तुमरे सुमिरन ते मिटही मोह मार मदमान। भगवान रूखा मुँह करके कोमल बचन बोले, हे मुनिराज, आपका स्मरण करने से दूसरों के मोह, काम, मद और अभिमान मिट जाते हैं। फिर आपके लिए तो कहना ही क्या है। सुनु मुनि मोह होई मन ताके, ज्ञान विराग हृदय नहीं जाके। ब्रह्माचरज व्रत रत मति धीरा, तुमहि कई करई मनोभव पीरा। हे मुनि, सुनिए, मोह तो उसके मन में होता है जिसके हृदय में ज्ञान वैराग्य नहीं है। आप तो ब्रह्मचर्य व्रत में तत्पर और बड़े धीर बुद्धि हैं, भला कहीं आपको भी कामदेव सता सकता है। नारद कहे सहित अभिमाना, कृपा तुम्हारी सकल भगवाना। करुणा निधि मन दीख बिचारी, उर अंक उरे उगरब तरु भारी। नारद जी ने अभिमान के साथ कहा, भगवान, यह सब आपकी कृपा है। करुणा निधान भगवान ने मन में विचार कर देखा कि इनके मन में गर्व के भारी वृक्ष का अंकुर पैदा हो गया है। बेगी सो मैं डारी हूँ खारी, पन हमार सेवक हितकारी।
मुनि कर हित मम कौतुक होई, अवश्य उपाय कर भी मैं सोई। मैं उसे तुरंत ही उखाड़ फेंकूँगा, क्योंकि सेवकों का हित करना हमारा प्रण है। मैं अवश्य ही वह उपाय करूँगा जिससे मुनि का कल्याण और मेरा खेल हो। तब नारद हरि पद सिर नाई, चले हृदय मित अधिकाई। श्रीपति निज माया तब प्रेरी, सुनहु कठिन करनी ते ही केरी। तब नारद जी भगवान के चरणों में सिर नवाकर चले। उनके हृदय में अभिमान और भी बढ़ गया। तब लक्ष्मीपति भगवान ने अपने माया को प्रेरित किया। अब उसकी कठिन करनी सुनो। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवौ सुदशरथ अजिर बिहारी। बिरचे उमग महु नगर तही, सत सोजन विस्तार। श्रीनिवासपुर ते अधिक रचना विविध प्रकार। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवौ सुदशरथ अजिर बिहारी। उस हरिमाया ने रास्ते में सौ योजन अर्थात चार सौ कोस का एक नगर रचा। उस नगर की भांति, उस नगर की भांति भांति की रचनाएँ लक्ष्मी निवास भगवान विष्णु के नगर वैकुंठ से भी अधिक सुंदर थी। बसही नगर सुंदर नर नारी, जनु बहु मन सिज रति तनुधारी। तेहि पुर बसई शील निधि राजा, अगणित है गए सेन समाजा। उस नगर में ऐसे सुंदर नर नारी बसते थे, मानो बहुत से कामदेव और रति ही मनुष्य शरीर धारण किए हुए हों। उस नगर में शील निधि नाम का राजा रहता था, जिसके यहाँ असंख्य घोड़े, हाथी और सेना के समूह अर्थात टुकड़ियाँ थी। सत्य सुरेश सम विभव विलासा, रूप तेज बल नीति निवासा, विश्व मोहनी तासु कुमारी, श्री विमोह जिसु रूप निहारी। उसका वैभव और विलास सौ इंद्रों के समान था।
वह रूप, तेज, बल और नीति का घर था। उसके विश्व मोहिनी नाम की एक ऐसी रूपवती कन्या थी जिसके रूप को देखकर लक्ष्मी भी मोहित हो जाए। सोई हरि माया सब गुण खानी, शोभा तासु की जाई बखानी, करई स्वयंवर सो नृप बाला, आए तह अगणित महिपाला। वह सब गुणों की खान भगवान की माया ही तो थी। उसकी शोभा का वर्णन कैसे किया जा सकता है? वह राजकुमारी स्वयंवर करना चाहती थी। इससे वहाँ अगणित राजा आए हुए थे। मुनि कौतुकी नगर ते ही गयऊं, पूर्वासिन सब पूछत भयऊं। सुनि सब चरित भूप गृह आए, करी पूजा नृप मुनि बैठाए। खिलवाड़ी मुनि नारद जी उस नगर में गए और नगरवासियों से उन्होंने सब हाल पूछा। सब समाचार सुनकर वे राजा के महल से आए। राजा ने पूजा करके मुनि को आसन पर बैठाया। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजिर बिहारी। आनि देखाई नारद ही भूपति राज कुमारी। कहूँ नाथ गुण दोष सब एही के हृदय विचार। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजिर बिहारी। फिर राजा ने राजकुमारी को लाकर नारद जी को दिखलाया और पूछा कि हे नाथ, आप अपने हृदय में विचार कर इसके सब गुण गुण दोष कहिए। देखी रूप मुनि बिरति बिसारी, बड़ी बार लगी रहे निहारी। लक्षण तासु बिलो की भुलाने, हृदय हरस नहीं प्रगट बखाने। उसके रूप को देखकर मुनि वैराग्य भूल गए और बड़ी देर तक उसकी ओर देखते ही रह गए। उसके लक्षण देखकर मुनि अपने आप को भी भूल गए और हृदय में हर्षित हुए, पर प्रकट रूप में उन लक्षणों को नहीं कहा।
जो यही बरई अमर सोई होई, समर भूमि ते ही जीत न कोई। से वही सकल चराचर ताही, बरई सील निधि कन्या जाही। लक्षणों को सोचकर वे मन में कहने लगे कि जो इसे ब्याहेगा वह अमर हो जाएगा और रणभूमि में कोई उसे जीत न सकेगा। यह शील निधि की कन्या जिसको वरेगी, सब चर अचर जीव उसकी सेवा करेंगे। लक्षण सब विचारी उर राखे, कछुक बनाई भूप सन भासे। सुता सुलक्षण कही नृप पाही, नारद चले सोच मन माही। सब लक्षणों को विचार कर मुनि ने अपने हृदय में रख लिया और राजा से कुछ अपनी ओर से बनाकर कह दिया। राजा से लड़की के सुलक्षण कहकर नारद जी चल दिए, पर उनके मन में यह चिंता थी कि करो जाई सोई जतन बिचारी, जही प्रकार मोहि बरै कुमारी। जप तप कछु न होई तेहि काला, हे विधि मिलई कवन विधि बाला। मैं जाकर सोच विचार कर अब वही उपाय करूँ जिससे यह कन्या मुझे ही वरे। इस समय जब तप से तो कुछ हो नहीं सकता है। हे विधाता, मुझे यह कन्या किस तरह मिलेगी? मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवं सुदशरथ अजिर बिहारी। यही अवसर चाहिए परम शोभा रूप विशाल, जो बाल बिलोकरी जय कुंवरी तब मैं ले जयमाल। इस समय तो बड़ी भारी शोभा और विशाल सुंदर रूप चाहिए, जिसे देखकर राजकुमारी मुझ पर रीझ जाए और तब जयमाल अर्थात मेरे गले में माला डाले। हरिसन माग सुंदरताई, होई ही जात गहरु अति भाई। मोरे हित हरि सम नहीं को, यही अवसर सहाय सोई हो।
एक काम करूँ कि भगवान से सुंदरता मांगूं, पर भाई उनके पास जाने में तो बहुत देर हो जाएगी। किंतु श्रीहरि के समान मेरा हितु भी कोई नहीं है, इसलिए इस समय वे ही मेरे सहायक हों। बहु विधि विनय किन्हि तेहि काल, प्रगटे प्रभु कौतुकी कृपाल। प्रभु बिलोकी मुनि नयन जुड़ाने, होई काजु ही हर साने। उस समय नारद जी ने भगवान की बहुत प्रकार से विनती की। तब लीला में कृपालु प्रभु वहीं प्रकट हो गए। स्वामी को देखकर नारद जी के नेत्र शीतल हो गए और वे मन में बड़े ही हर्षित हुए कि अब तो काम बन ही जाएगा। अति आरत कही कथा सुनाई, करहु कृपा करी होहु सहाई। आपन रूप देहु प्रभु मोही, आन भांति नहीं पावो ही। नारद जी ने बहुत आर्त होकर अर्थात दीन होकर सब कथा कह सुनाई और प्रार्थना की कि कृपा कीजिए और कृपा करके मेरे सहायक बनिए। हे प्रभु, आप अपना रूप मुझको दीजिए और उस प्रकार मैं उस राजकन्या को और किसी प्रकार मैं उस राजकन्या को नहीं पा सकता। जय विधिनाथ होई हित मोरा, करहु सो बेगी दास मैं तोरा। निज माया बल देखी विशाला, हिय हँसी बोले दीन दयाला। हे नाथ, जिस तरह मेरा हित हो आप वही शीघ्र कीजिए। मैं आपका दास हूँ। अपनी माया का विशाल बल देख, अपनी माया का विशाल बल देख दीन दयालु भगवान मन ही मन हंस कर बोले। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजिर बिहारी। जय विधि होई ही परम हित, नारद सुनहु तुम्हार। सोई हम करब नयान कछु, बचन न मृषा हमार। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। हे नारद जी सुनो, जिस प्रकार आपका परम हित होगा हम वही करेंगे, दूसरा कुछ नहीं, हमारा वचन असत्य नहीं होता।
कुपथ माग रुज व्याकुल रोगी, वैदन दे सुनहु मुनि जोगी। यही विधि हित तुम्हार मैं ठयऊं, कहियस अंत रहित प्रभु भयऊं। हे योगी मुनि सुनिए, रोग से व्याकुल रोगी कुपथ्य मांगे तो वैद्य उसे नहीं देता। इसी प्रकार मैंने भी तुम्हारा हित करने की ठान ली है। ऐसा कहकर भगवान अंतर ध्यान हो गए। माया विबस भये मुनि मूढ़, समुझ नहीं हरि गिरा निगूढ़। गवने तुरत तहारी सिराई, जहां स्वयंवर भूमि बनाई। भगवान की माया के वशीभूत हुए मुनि ऐसे मूढ़ हो गए कि वे भगवान की अगूढ़ अर्थात स्पष्ट वाणी को न समझ सके। ऋषिराज नारद जी तुरंत वहां गए जहां स्वयंवर की भूमि बनाई गई थी। निज निज आसन बैठे राज, बहु बनाव करी सहित समाज। मुनि मन हरस रूप अति मोरे, मोहित जिया नहीं बरही न भोरे। राजा लोग खूब सज धज कर समाज सहित अपने अपने आसन पर बैठे थे। मुनि अर्थात नारद जी मन ही मन प्रसन्न हो रहे थे कि मेरा रूप बड़ा सुंदर है, मुझे छोड़ कन्या भूल कर भी दूसरे को न वरेगी। मुनिहित कारण कृपा निधान, दिन कुरूप न जाई बखाना। सो चरित्र लखी काहू न पावा, नारद जानी सबहि सिर नावा। कृपा निधान भगवान ने मुनि के कल्याण के लिए उन्हें ऐसा कुरूप बना दिया कि जिसका जिसका वर्णन नहीं हो सकता। पर यह चरित्र कोई भी न जान सका। सबने उन्हें नारद ही जानकर प्रणाम किया। मंगल भवन अमंगल हरि, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी।
रहे तहां दुई रुद्रगण, ते जानहि सब भेव, विप्र बेस देखत फिरही, परम कौतुकी तेव। मंगल भवन, अमंगल हरि, द्रवमु सुदशरथ अजिर बिहारी। वहाँ दो शिव जी के गण भी थे। वे सब भेद जानते थे और ब्राह्मण का वेश बनाकर सारी लीला देखते फिरते थे। वे भी बड़े मौजी थे। जेहि समाज बैठे मुनि जाई, हृदय रूप अहमिति अधिकाई। तह बैठे महेश गण दो, विप्रवेश गति लखई न को। नारद जी अपने हृदय में रूप का बड़ा अभिमान लेकर जिस समाज में जाकर बैठे थे, ये शिव जी के दोनों गण भी वहीं बैठ गए। ब्राह्मण के वेश में होने के कारण उनकी इस चाल को कोई न जान सका। करही कूटी नारद ही सुनाई, निक दिन हरि सुंदरताई। रीझी राज कुंवरी छवि देखा, इन्हीं बरी हरि जानी विशेख। वे नारद जी को सुना, नारद जी को सुना सुना कर व्यंग्य वचन कहते थे। भगवान ने इनको अच्छी सुंदरता दी है, इनकी शोभा देखकर राजकुमारी रीझ ही जाएगी और हरि अर्थात वानर जानकर इन्हीं को खास तौर से वरेगी। मुनि मोह मन हाथ पर हसही शंभुगन अति सचुपाए। जदपि सुनहि मुनि अटपट बानी, समुझि न परई बुद्धि भ्रम सानी। नारद मुनि को मोह हो रहा था, क्योंकि उनका मन दूसरे के हाथ अर्थात माया के वश में था। शिवजी के गण बहुत प्रसन्न होकर हंस रहे थे। यद्यपि मुनि उनकी अटपटी बातें सुन रहे थे, पर बुद्धि भ्रम में सनी हुई होने के कारण वे बातें उनकी समझ में नहीं आती थी। उनकी बातों का वे अपनी प्रशंसा समझ रहे थे। काहू न लखा सो चरित विसेखा, सो स्वरूप नृप कन्या देखा। मरकट बदन भयंकर देही, देखत हृदय क्रोध भाते ही।
इस विशेष चरित्र को और किसी ने नहीं जाना। केवल राजकन्या ने, अर्थात नारद जी का वह रूप देखा। उनका बंदर का सा मुँह और भयंकर शरीर देखते ही कन्या के हृदय में क्रोध उत्पन्न हो गया। मंगल भवन अमंगल हरि, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। सखी संग लय कुंवर तब चली जनु राज मराल, देखत फिरई महीप सब कर सरोज जयमाल। मंगल भवन अमंगल हरि, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। तब राजकुमारी सखियों के साथ लेकर इस तरह चली मानो राजहंसिनी चल रही है। वह अपने कमल जैसे हाथों में जयमाला लिए सब राजाओं को देखती हुई घूमने लगी। जेहि दिशि बैठे नारद फूली, सो दिशि तेहि न बिलोकी भूली। पुनि पुनि मुनि उक सही अकुलाही, देखी दशा हर गन मुसुकाही। जिस ओर नारद जी रूप के गौरव में फूले बैठे थे, उस ओर उसने भूल कर भी नहीं ताका। नारद मुनि बार बार उचकते और छटपटाते हैं। उनकी दशा देखकर शिव जी के गण मुस्कुराते हैं। धरि नृपतनु तह गयौ कृपाला, कुंवरी हरसी में लेउ जयमाला। दुलहिन लय लक्ष्मी निवास, नृप समाज सब भयउ निराश। कृपालु भगवान भी राजा का शरीर धारण कर वहाँ जा पहुँचे। राजकुमारी ने हर्षित होकर उनके गले में जयमाला डाल दी। लक्ष्मी निवास भगवान दुल्हन को ले गए। सारी राजमंडली निराश हो गई। मुनियति बिकल मोह मति नाठी, मन गिर गई छूटी जनु गाठी। तब हर गन बोले मुसुकाई, निज मुख मुकुर बिलो कहूँ जाई। मोह के कारण मुनि की बुद्धि नष्ट हो गई थी। इससे वे राजकुमारी को गई देख बहुत ही विकल हो गए, मानो गांठ से छूटकर मणि गिर गई हो। तब शिवजी के गणों ने मुस्कुराकर कहा, जाकर दर्पण में अपना मुँह तो देखिए। अस कही दो भागे भय भारी, बदन दीखी मुनि बारी निहारी। बेसु बिलोकी क्रोध अति बढ़ा, तिन्हि सराप दिन अति गाढ़। ऐसा कहकर वे दोनों बहुत भयभीत होकर भागे। मुनि ने जल में झाँक कर अपना मुँह देखा। अपना रूप देखकर उनका क्रोध बहुत बढ़ गया। उन्होंने शिव जी के उन गणों को अत्यंत कठोर श्राप दिया। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवऊं सुदशरथ अजिर बिहारी। हो निशाचर जाई तुम कपटी पापी दो, हंसे हूँ हम ही सो ले हूँ फल, बहुरी हंसे हूँ मुनि को। मंगल भवन अमंगल हरी, द्रवहूँ सुदशरथ अजिर बिहारी। तुम दोनों कपटी और पापी जाकर राक्षस हो जाओ। तुमने हमारी हँसी की, उसका फल अब चखो। अब फिर किसी मुनि की हँसी करना। पुनि जल दीख रूप निज पावा, तदपि हृदय संतोष नयावा। हरकत अधर कोप मन माही, सपद चले कमलापति पाही। मुनि ने फिर जल में देखा तो उन्हें अपना असली रूप प्राप्त हो गया। तब भी उन्हें संतोष नहीं हुआ। उनके ओठ फड़क रहे थे और मन में क्रोध भरा था, परंतु वे भगवान कमलापति के पास चले। तुरंत ही वे भगवान कमलापति के पास चले। देहूं श्राप की मरिहूं जाई, जगत मोरी उपहास कराई। बीच ही पंथ मिले दनुर दनुजारी, संग रमा सोई राजकुमारी। मन में सोचते जाते थे, जाकर या तो श्राप दूँगा या प्राण दे दूँगा। उन्होंने जगत में मेरी हँसी कराई। दैत्यों के शत्रु भगवान हरि उन्हें बीच रास्ते में ही मिल गए। साथ में लक्ष्मी जी और वही राजकुमारी थी। बोले बोले मधुर बचन सुर साई, मुनि कह चले बिकल की नाई। सुनत बचन उपजायति क्रोधा, माया बस न रहा मन बोधा।
देवताओं के स्वामी भगवान ने मीठी बाड़ी में कहा, हे मुनि, व्याकुल की तरह कहाँ चले? ये शब्द सुनते ही नारद को बड़ा क्रोध आया। माया के वशीभूत होने के कारण मन में चेत नहीं रहा। पर संपदा सकहु नहीं देखी, तुम्हारे ईर्षा कपट बिसेखी। मथत सिंधु रुद्र ही बौरायहु, सुरन प्रेरि विष पान करायहु। मुनि ने कहा, तुम दूसरों की संपदा नहीं देख सकते। तुम्हारे ईर्ष्या और कपट बहुत है। समुद्र मथते समय तुमने शिव जी को बावला बना दिया और देवताओं को प्रेरित करके उन्हें विषपान कराया। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। असुर सुरा विष संकरही, आप रमा मनि चार। स्वार्थ साधक कुटिल तुम, सदा कपट व्यवहार। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। असुरों को मदिरा और शिव जी को विष देकर तुमने स्वयं लक्ष्मी और सुंदर कौस्तुभ मणि ले ली। तुम बड़े धोखेबाज और मतलबी हो, सदा कपट का व्यवहार करते हो। परम स्वतंत्र न सिर पर कोई, भावई मन ही करहु तुम सोई। भले ही मंद मंद ही भल करऊं, विस्मय हरस न ही कछु धरहूं। तुम परम स्वतंत्र हो, सिर पर तो कोई है नहीं। इससे जब जो मान मन को भाता है स्वच्छंदता से वही करते हो। भले को बुरा और बुरे को भला कर देते हो। हृदय में हर्ष विषाद कुछ भी नहीं लाते। डहकी डहकी परिचय सब काहू, अति असंक मन सदा उछाहू। करम शुभाशुभ तुम्हि न बाधा, अब लगी तुम्हि न काहू साधा।
सबको ठग ठग कर परख गए हो और अत्यंत निडर हो गए हो। इसी से ठगने के काम में मन में सदा उत्साह रहता है। शुभ अशुभ कर्म तुम्हें बाधा नहीं देते। अब तक तुमको किसी ने ठीक नहीं किया था। भले भवन अब बायन दिन्हा, पावहु गे फल अपन किन्हा। बंचे हूँ मोहि जवनी धरि देहा, सोई तनु धरहूँ श्राप मम येहा। अब की तुमने अच्छे घर बना दिया है, मेरे जैसे ज़बरदस्त आदमी से छेड़खानी की है, अतः अपने किए का फल अवश्य पाओगे। जिस शरीर को धारण करके तुमने मुझे ठगा है, तुम भी वही शरीर धारण करो, यह मेरा शाप है। कपिया कृति तुम किन्ही हमारी, करी किस सहाय तुम्हारी। मम अपकार किन्ह तुम भारी, नारी विरह तुम होब दुखारी। तुमने हमारा रूप बंदर का सा बना दिया था, इससे बंदर ही तुम्हारी सहायता करेंगे। मैं जिस स्त्री को चाहता था उससे मेरा वियोग कराकर तुमने मेरा बड़ा अहित किया है, इससे तुम भी स्त्री के वियोग में दुखी हो गए। मंगल भवन अमंगल।